Welcome back friends, this is current affairs funda और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे syllogism के नए पैटर्न के बारे में। ये क्वेश्चंस आपके एसबीआई या IBPS या फिर जो बड़े एग्जाम्स हैं उसके मेंस में ये पूछे जा सकते हैं। तो साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये क्वेश्चंस को अप्रोच क्या करना है, क्वेश्चन का नेचर कैसा होता है। ऐसे लोग जिन्होंने अभी तक syllogism की बिल्कुल भी प्रैक्टिस नहीं की है उन लोगों के लिए थोड़ी प्रॉब्लम्स आएंगी, तो वो एक हमारी syllogism की जो सीरीज है उसको पहले देख लें ताकि उनके बेसिक्स क्लियर हो जाएं और उनको वेन डायग्राम बनाना आ जाए। उसके बाद ही आप ये क्वेश्चंस ट्राई करें, ठीक है। और ये क्वेश्चंस प्रिपेयर किए हैं नीतिका अग्रवाल ने, तो इन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की है इन वीडियोस को प्रिपेयर करने में। साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर पहली बार आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो पुराने वीडियोस हैं syllogisms के उसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दें, साथ में कमेंट करके अपने डाउट पूछें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में ये आना चाहिए कि what is the nature of new pattern, जो नए पैटर्न का syllogism है इसका नेचर कैसा होता है। मैं आपको बताना चाहूंगा, इसमें आपको एक गाइडलाइन लिखी होती है, read the following conclusions and choose the correct statement option which justifies the given conclusions. मतलब बात की जाए, सीधी बात कि आपको क्या दिया होता है, आपको कंक्लूजन दिया होता है। तो जैसे कि आपको तीन कंक्लूजन या दो कंक्लूजन यहां पर दिए हुए हैं सपोज करिए, उसके बाद आपके ऑप्शंस तैयार होंगे ए बी सी इस तरह से। तो ऑप्शन ए में क्या है कि कुछ स्टेटमेंट दिए होंगे जो वन होंगे या टू होंगे या थ्री होंगे, कोई भी तीन स्टेटमेंट दिए होंगे। आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि जो यहां पर कंक्लूजन है वन और टू, ये किस ओरिजिनल स्टेटमेंट से बन निकल कर आ रहे हैं, वो आपको ऑप्शन चूज करना होगा। कोई भी हो सकता है ए बी सी डी। अब यहां पर क्या है कि आप इतने सारे डायग्राम्स तो नहीं बनाओगे कि पहले ए के लिए मैंने स्टेटमेंट तीन का डायग्राम बनाया, फिर चेक किया क्या है कंक्लूजन ठीक है या नहीं है। तो इसके लिए एक एलिमिनेशन मेथड होता है, उसकी हम यहाँ पर बात करेंगे ताकि आपको कुछ एक कंसेप्ट समझ में आ जाए कि हमें क्या अप्रोच एग्जाम्स में फॉलो करनी है। सबसे पहले क्वेश्चंस की हम यहाँ पर बात करते हैं। इसमें आपको कंक्लूजन दिया है, इसके बाद में ई तक ऑप्शंस दिए हुए हैं और लास्ट ऑप्शन हमें दिया होता है none of the statement justifies the given conclusion, या फिर कभी हो सकता है कि ई ऑप्शन ना दिया हो, इस तरह से आपको एक डी ऑप्शन और दे दिया हो ताकि आपको सारे कंक्लूजन चेक करने, सारे स्टेटमेंट चेक करने हो, ठीक है। तो पहले कंक्लूजन दिया है, फिर आपको statement A, statement B, statement C, statement D. अब हमें इसमें देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट वैलिडेट करेगा इस प्रॉपर कंक्लूजन के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले कंक्लूजन पढ़ लो, नो बी इज सी ये दिया हुआ है, मतलब कि निगेटिव है कंक्लूजन हमारा पहला। फिर कहा गया some A are B is being a possibility. अब ये दो कंक्लूजन को हम यहां से कैसे चेक करेंगे, हर एक का डायग्राम तो हम नहीं बनाएंगे। स्टेप वन, आप क्या करेंगे, एक एक करके कंक्लूजन्स को आप चेक करेंगे, ठीक है। तो आप ये देखिए कि सबसे पहले आप यहां पर पहुंचे सम बी आर ए, आपको यहां पर दिया हुआ है some B are A, all B are D, no D is C. अब यहां पर ध्यान देना कि सम बी आर लिखा हुआ है, इसका मतलब यही हो जाएगा कि बी का कुछ पार्ट ए के साथ में है। तो ये भी हम कह सकते हैं कि सम ए आर बी या फिर सम बी आर ए दोनों चीजें हमारी पार्शियली ट्रू हैं, ये एक तरह से दोनों चीजें सेम हैं। अब इसमें एक सेकेंड कंक्लूजन क्या कहा जाता है कि सम ए आर बी। अब देखो यहां तक कि अगर मैं बात करूं सम ए आर बी, तो देखो ये स, क्या लिखा हुआ है, पहले कंक्लूजन में लिखा है सम बी आर ए और सम ए आर बी, मतलब कि ये चीज इस हिसाब से तो ट्रू है लेकिन इस चीज की पॉसिबिलिटी की बात की जा रही है। अब कभी भी जो 100% कंफर्म स्टेटमेंट है उसका पॉसिबिलिटी में कंक्लूजन नहीं हो सकता, ठीक है। मैंने कह दिया ऑल ए आर बी और फिर मैं कह रहा हूं all A R B is being a possibility, तो ये हमारा कभी भी फॉलो नहीं करेगा। तो इस वजह से ये वाला स्टेटमेंट तो है इस कंक्लूजन के लिए वैलिडेट नहीं कर सकता, क्योंकि यहां पर जो 100% कंफर्म दिया है इसी की पॉसिबिलिटी आपको दी है। तो पहला आपका ये गलत हो गया। अब ऑप्शन ए हमारा एलिमिनेट हो गया। अब हम इस तरह से बी को पढ़ते हैं। अब देखो बी में दिया हुआ है all B are A, some B are D, all D R C, मतलब कि सारे स्टेटमेंट देखो ये भी पॉजिटिव स्टेटमेंट है आपका, और सम बी आर डी ये भी पॉजिटिव है, और ऑल डी आर सी ये भी आपका पॉजिटिव है। अब ध्यान रखना कि नो बी सी ये आपका क्या है, निगेटिव कंक्लूजन है। तो हमेशा आपको कभी भी पॉजिटिव स्टेटमेंट से पॉजिटिव कंक्लूजन ही मिलेगा, ये चीज आप नोट डाउन भी कर लें। पॉजिटिव स्टेटमेंट से कभी भी आपको निगेटिव कंक्लूजन नहीं मिल सकता। तो इस वजह से ये ऑप्शन बी भी हमारा इस प्रॉपर कंक्लूजन को सेटिस्फाइड नहीं कर पाएगा, तो ये भी आपका बाहर हो गया। अब हम सी को चेक करते हैं। इसमें लिखा है ऑल बी आर डी, फिर लिखा है सम डी आर ए, फिर लिखा है नो डी ई सी। अब देखो इसमें नो दिया हुआ है, इसका मतलब चांसेस हैं कि ये हो जाए, लेकिन एक बार डी को और चेक कर लो। अब डी में क्या कहा गया है कि सम बी आर डी, मतलब यहां पर कहा गया है सम बी आर डी, फिर लिखा है all B R C some C R A, मतलब ये फिर से आपको देखो यहां पर सारे पॉजिटिव दिए गए हैं। तो अगर हमें बार-बार पॉजिटिव दिए गए होंगे तो इनसे हम निगेटिव कंक्लूजन तो नहीं निकाल सकते, तो ये भी आपका बाहर हो जाएगा। अब आपका एक ऑप्शन बचता है, या तो आंसर आपका ई होगा या तो आंसर आपका सी होगा। अब क्या करो कि आप सी वाले का डायग्राम बना लो, यहां पर जो आपको सी दिया हो इसका आप डायग्राम बना लो यहां पर। अब देखो इसका डायग्राम अगर मैं बनाता हूं तो लिखा है ऑल बी आर डी, तो सबसे पहले मैंने बी को लिया और सारा का सारा बी क्या है वो आपका डी है। फिर कहा गया है सम डी आर ए, मतलब डी का कुछ पार्ट जो है वो ए है, तो डी का मैंने कुछ पार्ट लिया और ए बना दिया। आपको जस्ट जनरल डायग्राम बनाना है यहाँ पर। फिर नो डी इज सी, कि डी का सी के साथ में कोई भी रिलेशन नहीं हो सकता, तो मैं सी को बिल्कुल अलग बना दे रहा हूं। अब डी और सी के बीच में कोई रिलेशन नहीं है। अब ये स्टेटमेंट का डायग्राम बन गया। अब आप दोनों कंक्लूजन चेक कर लो, क्या आपके ये दोनों कंक्लूजन ठीक हैं। पहला कंक्लूजन कहता है नो बी इज सी। अब देखो डी के अंदर क्या है आपका बी है, और सारा का सारा डी जो है वो सी से बिलोंग नहीं करता है।
तो डी के अंदर जितने भी एलिमेंट होंगे क्या वो सी से बिलोंग करेंगे? वो भी सी से बिलोंग नहीं करेंगे। यही बात आपकी कंक्लूजन में कही गई है, नो बी इज सी। तो इस हिसाब से आपका नो बी इज सी ये आपका ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा पहला कंक्लूजन तो वेरीफाई हो गया। सेकंड में कहा गया है some A R B is being a possibility. यहां पर देखना कि बी ये है और ए यहां पर है, डी का कुछ पार्ट ए में है, लेकिन ए और बी के बीच में कोई रिलेशन यहां पर नहीं दिया गया है। यही कहा गया कि ए और बी के बीच में क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, some A R B is being a possibility, बिल्कुल हो सकती है। आप इस डायग्राम को अगर कुछ इस तरह से बनाते हैं, कुछ इस तरह से, ये आपका ए हो जाएगा और ये आपका सी। तो इसमें देखो ए का कुछ पार्ट हमने बी के साथ में ले लिया, तो ये पॉसिबल केस है। और ये हमारा क्या था, ये जनरल डायग्राम था। तो जब कभी भी पॉसिबिलिटी का केस आता है तो वहां पर आपको जनरल डायग्राम बनाकर भी चेक कर लेना है, क्या पहले आपको जनरल डायग्राम बनाना है फिर आपको पॉसिबल डायग्राम बनाना है। तो हमें ये पता चल जाएगा कि पॉसिबल डायग्राम जब हमारा जस्टिफाई हो जाएगा तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर है, जो आपके दोनों कंक्लूजन को यहाँ पर जस्टिफाई कर रहा है, ठीक है।